स्टूडेंट्स, आपको पता है एल्काइल हैलाइड्स या हेलो एल्केन दो तरह की रिएक्शन देते हैं, पहली एलिमिनेशन एंड दूसरी होती है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। इस वीडियो में बात करने वाला हूं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की, तो डिटेल में दो तरह के न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होते हैं, SN1 and SN2। अगर मैं बोल रहा हूं SN1 तो इसका मतलब है nucleophilic substitution reaction having order 1। अगर मैंने बोला है SN2 then nucleophilic substitution reaction having order 2। Order क्या होता है इसके लिए आप लोगों को Chemical kinetics नाम का चैप्टर पहले से पढ़ चुके होंगे, Organic chemistry तो काफी पहले आ जाता है वो। SN1 and SN2। देखिए इसके लिए मेरे पास में दो एग्जाम्पल हैं। अगर मेरे पास में एक प्राइमरी एल्काइल हैलाइड है, ठीक है, हम जानते हैं यहाँ पर प्राइमरी का मतलब, चलिए सिंपल एक एल्काइल हैलाइड लिया, ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर आप दे सकते हो, एक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होगी क्योंकि carbon का जो हाइब्रिडाइजेशन है वो कितना है, sp4 है। यहाँ पर कोई न्यूक्लियोफाइल लिया लाइक साइनाइड आयन लिया, ठीक है, और यही रिएक्शन हम करा रहे हैं। एक टर्शियरी एल्काइल हैलाइड लिया, ठीक है, ये एल्काइल हैलाइड कैसा है, सिंपल मिथाइल क्लोराइड आप बोल सकते हो, 1 डिग्री भी नहीं है, ये टर्शियरी एल्काइल हैलाइड है। तो यहाँ पर और यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनता है, पहले मैं ये बता देता हूँ आप लोगों को। Carbon, हाइड्रोजन, सबसे पहले प्रोडक्ट बना देते हैं, फिर फाइनली उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो फाइनल प्रोडक्ट दिखाई देगा वो आपको ये दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो ग्रुप लगे हुए हैं इसके पीछे वो जस्ट रिवर्स हो गए हैं। इस प्रोसेस का एक नाम भी होता है, बताएंगे इसका नाम भी क्या होता है। फिलहाल यहाँ पर क्या प्रोडक्ट मिलता है, यहाँ पर आपको प्रोडक्ट मिलते हैं, यहाँ पर आपको दो प्रोडक्ट मिलते हैं, एक प्रोडक्ट नहीं मिलता है, दो प्रोडक्ट दिखाई देंगे यहाँ पर आपको। वो दो प्रोडक्ट क्यों दिखाई देंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। पहले इसको हम बना लेते हैं, फिर उसके बाद में डिस्कस करते हैं कि यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए अब आप कहोगे सर अभी तक आपने ये बताया है जब कोई एल्काइल हैलाइड रिएक्शन करता है किसी न्यूक्लियोफाइल से तो बस Alkyl GROUP, सॉरी ये जो हेलोजन ग्रुप होता है वो हट जाता है, उसकी जगह पर एक जो भी आप न्यूक्लियोफाइल लगा रहे हो, जैसे यहाँ पे मैंने साइनाइड आयन लिया हुआ है तो साइनाइड आयन लग जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर तो सर अलग अलग तरह के प्रोडक्ट दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर एक रिएक्शन है जिसका ऑर्डर है वन, एक रिएक्शन है जिसका ऑर्डर है टू। पहले मैं बात करने वाला हूँ nucleophilic substitution reaction having order one. ठीक है, तो ऑर्डर वन के लिए ही वाली रिएक्शन की बात करते हैं। देखिए इसमें दो स्टेप होते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या होता है, ये क्लोराइड आयन यहाँ से इलेक्ट्रॉन लेकर आउट होता है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्लोराइड आयन ले जाएगा तो Cl माइनस की फॉर्म में आउट हो जाएगा। तो बचेगा क्या, जब इसने इलेक्ट्रॉन लिए carbon के पास में कैसा चार्ज आना चाहिए, प्लस चार्ज आना चाहिए। क्यों? क्योंकि carbon के इलेक्ट्रॉन गए हैं। ठीक है, तो जब carbon के पास में प्लस चार्ज आएगा तो जो रिमेनिंग स्पेसीज है वो क्या बनेगी, वो एक कार्बोकैटायन बनेगा। ठीक है, carbon के पास में जब प्लस चार्ज होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, कार्बोकैटायन। इस कार्बोकैटायन का जो हाइब्रिडाइजेशन है, इस carbon का आप बता सकते हैं आसानी से, इस carbon का जो हाइब्रिडाइजेशन है वो कितना है, sp2। अब carbon का जब हाइब्रिडाइजेशन sp2 है तो इसकी शेप होनी चाहिए, वो कैसी होनी चाहिए, एकदम प्लेनर होनी चाहिए। ठीक है, थोड़ा शेप के बारे में आप लोगों को पहले से पता होना चाहिए। प्लेनर जैसे जो पंखा होता है, पंखे की जैसे शेप होती है या पंखड़ी जो होती है, तीन पंखड़ी होती हैं, 120 120 120 पे एकदम प्लेन स्ट्रक्चर होती है। अब जब न्यूक्लियोफाइल आएगा, ठीक है, जैसे साइनाइड आयन आपने ले रखा है जो कि एक न्यूक्लियोफाइल का काम कर रहा है, कोई प्लेन स्ट्रक्चर है तो न्यूक्लियोफाइल प्लेन के ऊपर से भी अटैक कर सकता है carbon पर और प्लेन के नीचे से भी अटैक कर सकता है, राइट। फिर समझ लीजिए अगर ये कार्बोकैटायन की स्ट्रक्चर एकदम प्लेनर है तो जो न्यूक्लियोफाइल है वो प्लेन के ऊपर से भी अटैक करेगा, प्लेन के नीचे से भी अटैक करेगा। तो वही चीज हमने आपको दिखाई हुई है। तो फिर दो तरह की स्ट्रक्चर यहाँ पर आपको बनती हुई दिखाई देंगी जो दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज है। इन दो स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं एनेंटिओमर्स। इन दोनों ही स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, एनेंटिओमर्स। और ये दोनों स्ट्रक्चर एक दूसरे की कैसी हैं, मिरर इमेज होती हैं। मीन्स जब टर्शियरी एल्काइल हैलाइड अगर आपने लिया हुआ है और टर्शियरी एल्काइल हैलाइड पर अगर आप कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक कराओगे तो आपको दो स्ट्रक्चर मिलेंगी, जिसमें एक का कॉन्फ़िगरेशन डी होगा और दूसरे का कॉन्फ़िगरेशन एल होगा। डी और एल समझते हो, levo and dextro optical isomerism में हमने आप लोगों को पढ़ाया हुआ है। तो दोनों का कॉन्फ़िगरेशन अलग अलग होता है। इस मिक्सचर को कहते हैं हम रेसिमिक मिक्सचर।
इस मिक्सचर का क्या नाम दिया गया है? Racemic mixture. The mixture which contain two configure two configured compound, one having D configuration, other having L configuration is called racemic mixture and this process is called racemization. Okay, इस प्रोसेस का नाम क्या देते हैं? इस प्रोसेस को बोलते हैं हम रेसमाइजेशन। और ये जो मिक्सचर मिला है जिसमें दो कंपाउंड हैं, इसको हम कहते हैं रेसमिक मिक्सचर। अब यहाँ पर ये जो स्टेप होता है वो स्लो होता है और ये वाला जो स्टेप होता है वो फास्ट होता है। अब आप कहोगे कि सर स्लो और फास्ट क्यों है? देखिए यहाँ पर कोई न्यूक्लियोफाइल तो आ नहीं रहा है, जब न्यूक्लियोफाइल नहीं आ रहा है तो इसलिए ये स्टेप स्लो होता है, आसानी से क्लोरीन निकलना नहीं चाहेगा, अपने आप नहीं निकलेगा, कहने का मतलब ये है, इसलिए ये स्टेप स्लो रहेगा। यहाँ पर देखिए carbon के ऊपर प्लस चार्ज है, न्यूक्लियोफाइल पर माइनस चार्ज है, प्लस माइनस के बीच में इटसेल्फ एक अट्रैक्शन होता ही है, इसलिए ये स्टेप कैसा होता है, फास्ट होता है। और Chemical kinetics की हेल्प से हम बता सकते हैं कि rate of the reaction always depend on slow step. कोई भी रिएक्शन में अगर दो स्टेप हो रहे हैं, एक स्लो है और एक फास्ट है, तो रेट ऑफ द रिएक्शन किस पे डिपेंड करता है, स्लो स्टेप पर। तो यहाँ पे स्लो स्टेप में सिर्फ ये है, मीन्स जो रेट है वो किस पे डिपेंड करेगा, सिर्फ और सिर्फ एल्काइल हैलाइड पर, ठीक है। और एल्काइल हैलाइड यहाँ पर वन है तो इसकी पावर वन हो गई, इसलिए इस रिएक्शन का ऑर्डर कितना होना चाहिए, इस रिएक्शन का ऑर्डर होना चाहिए वन। इसलिए हम कहेंगे this is SN1 reaction, nucleophilic substitution reaction in which order of the reaction is 1। Okay, अब आप कहोगे सर ये काम तो यहाँ भी हो सकता है, राइट, यहाँ पर भी ऐसा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर प्रोडक्ट क्यों मिले हैं? तो उसके लिए देखिए समझिए, अगर टर्शियरी एल्काइल हैलाइड लिया हुआ है तो टर्शियरी कार्बोकैटायन भी बनेगा। टर्शियरी कार्बोकैटायन, आपको कार्बोकैटायन के बारे में जानकारी है ना कि अगर ये कैसा कार्बोकैटायन है, ये प्राइमरी कार्बोकैटायन है, ये सेकेंडरी कार्बोकैटायन है और ये टर्शियरी कार्बोकैटायन है। इन तीनों ही कार्बोकैटायन में सबसे ज्यादा स्टेबल कौन होता है, टर्शियरी कार्बोकैटायन। प्राइमरी कार्बोकैटायन या सेकेंडरी कार्बोकैटायन के कंपैरिजन में टर्शियरी कार्बोकैटायन सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी रखता है। जब सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी रखता है तो ये कार्बोकैटायन बन भी जाएगा आसानी से। लेकिन अगर ये बात आप ऊपर सोचोगे, ऊपर वाली रिएक्शन में अगर आप सोचने की बात करोगे तो वहां पर क्या है, वहां पर तो एल्काइल हैलाइड कैसा है, सिंपल एल्काइल हैलाइड है, प्राइमरी भी नहीं लिया हुआ है, छोटे छोटे ग्रुप लिए हुए हैं हमने यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर कार्बोकैटायन अगर आप ये वाली मैकेनिज्म लगाते भी हो तो कार्बोकैटायन कैसा बनेगा, ये वाला कार्बोकैटायन बनेगा, अब ये कार्बोकैटायन तो बिल्कुल भी स्टेबल है ही नहीं है। जब मिथाइल कार्बोकैटायन, इसको बोलते हैं methyl carbocation, methyl carbocation stable नहीं होता है तो ये बनेगा भी नहीं, इसलिए ऊपर वाली रिएक्शन इस मैकेनिज्म के थ्रू नहीं जा सकती, इसलिए ध्यान रखिए। तो SN1 की बात क्लियर हो गई। SN1 reaction को ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी भी बता देते हैं। SN1 reaction के लिए सबसे पहले SN1 reaction को देता है टर्शियरी एल्काइल हैलाइड, उसके बाद में देगा सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड और उसके बाद में देगा प्राइमरी एल्काइल हैलाइड। ओके, अगर आपसे ये पूछा जाए कि आपके पास में तीन एल्काइल हैलाइड है, मान लीजिए एक ये वाला एल्काइल हैलाइड है और एक ये एल्काइल हैलाइड है, तो बताइए इनमें से SN1 reaction कौन देगा? तो अब ध्यान रखना tertiary alkyl halide SN1 reaction के थ्रू चलेंगे। अब बात करते हैं SN2 के बाद, ठीक है। तो ये ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी भी थोड़ा ध्यान रखना आप लोगों को कि tertiary alkyl halide SN1 reaction को देते हैं और जो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी है वो सबसे पहले टर्शियरी देता है, देन सेकेंडरी देता है, देन प्राइमरी देता है। एक्चुअली में प्राइमरी देता ही नहीं है। अगर प्राइमरी एल्काइल हैलाइड है लाइक दैट तो फिर वो SN2 reaction के थ्रू चलेगा। यहाँ पर साइनाइड आयन क्या करता है, बैक साइड अटैक करता है, ठीक है। इसको हम एक नाम दे रहे हैं बैक साइड, पीछे से अटैक करता है। तो जब इसको इलेक्ट्रॉन मिलेंगे तो फिर क्लोरीन अपने इलेक्ट्रॉनों को लेके आउट हो जाएगा। वो चीज़ यहाँ पर आपको दिखाई भी दे रही है। और जब क्लोरीन आउट होगा तो इस carbon का जो कॉन्फ़िगरेशन है, तीनों ग्रुप लगे हुए हैं, वो बिल्कुल जस्ट रिवर्स हो जाएंगे, ठीक है। जैसे आप लोगों ने अम्ब्रेला देखा होगा, छाता जो होता है, जब बहुत तेज हवा चल रही हो तो छाता जो होता है वो जस्ट रिवर्स हो जाता है, उल्टा हो जाता है। बिल्कुल उसी तरह से ये तीनों ग्रुप क्या हो जाते हैं, रिवर्स हो जाते हैं। और इस प्रोसेस को बोलते हैं हम इन्वर्जन। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, इन्वर्जन। इस carbon का कॉन्फ़िगरेशन भी क्या हो जाता है, बदल जाता है। And this process is called inversion. अब आप कहोगे सर ये यहाँ पर क्यों नहीं हो सकता है, यहाँ पर भी कार्बोकैटायन बैक साइड अटैक कर देगा तो फिर यहाँ पर भी ऐसा हो जाएगा। बात तो सोची जा सकती है ना। यहाँ पे जो आपने न्यूक्लियोफाइल, यहाँ पे भी साइनाइड आयन है, तो साइनाइड आयन आए और इस carbon पे अटैक करे तो फिर डायरेक्टली ऐसी मैकेनिज्म बन सकती है, लेकिन यहाँ पर ये चीज पॉसिबल नहीं है। इसके लिए एक छोटा सा टर्म है हमारे पास में, स्टेरिक हिंड्रेंस। देखिए स्टेरिक हिंड्रेंस। अब स्टेरिक हिंड्रेंस क्या होता है ये भी हम आप लोगों को बताते हैं। हिंड्रेंस वर्ड का मतलब होता है रुकावट, ठीक है। हिंड्रेंस वर्ड का मतलब क्या होता है, रुकावट। स्टेरिक हिंड्रेंस का मतलब क्या है, इस carbon के पीछे जो ग्रुप लगे हुए हैं, देखो ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है, लेकिन अगर मैं इस carbon के पीछे तीन मिथाइल ग्रुप लगा दूं, जैसे कि इस टर्शियरी कार्बोकैटायन में होता है, तो मिथाइल ग्रुप का जो साइज होता है वो हाइड्रोजन के कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा होता है। देखिए यहाँ पर ये एक ग्रुप हुआ, एक दूसरा ग्रुप हुआ और एक ये तीसरा ग्रुप हुआ, ठीक है। अब अगर साइनाइड आयन को यहाँ से बैक साइड अटैक करना हो तो जब साइनाइड आयन यहाँ पे carbon पे बैक साइड अटैक करेगा तो देखो यहाँ पर ये तीन बड़े बड़े ग्रुप लगे हुए हैं, तो cyanide ion back side attack नहीं कर पाएगा, ठीक है। इसी प्रोसेस को बोलते हैं हम स्टेरिक हिंड्रेंस। इस कार्बो carbon have some bigger group attached with itself, then back side attack is not possible. This is called steric hindrance. यहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा है, क्यों? क्योंकि carbon के पास में तीन तीन बड़े बड़े ग्रुप लगे हुए हैं। यहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है, क्यों कम है? क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन लगे हुए हैं, हाइड्रोजन तो बहुत छोटे छोटे से होते हैं इन कंपैरिजन विद मिथाइल, तो इसलिए बैक साइड अटैक सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर होगा, यहाँ पर बैक साइड अटैक पॉसिबल नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि प्राइमरी में carbon से ग्रुप छोटे छोटे लगे हुए हैं, स्टेरिक हिंड्रेंस कम है। टर्शियरी में बैक साइड अटैक क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा है। तो अब देखिए छोटे छोटे से टर्म्स जो मैं नाम ले रहा हूँ, स्टेरिक हिंड्रेंस, रेसिमाइजेशन, इनवर्जन, ये थोड़ा आप लोगों को ध्यान रखना है। एग्जाम में कभी सिंपल यही पूछ लिया जाता है कि बताइए रेसिमाइजेशन SN1 में होता है या SN2 में होता है, इनवर्जन SN1 में होता है, SN2 में होता है। सिर्फ कभी-कभी इतना इजी क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अब यहाँ पर जो रेट है, यहाँ पर तो एक ही स्टेप है, यहाँ पर कोई स्लो और फास्ट स्टेप तो है नहीं है, तो रेट है वो दोनों पर डिपेंड करेगा, किस पर? न्यूक्लियोफाइल पर भी डिपेंड करेगा और दूसरा एल्काइल हैलाइड पर भी डिपेंड करेगा, ठीक है। तो इसकी पावर 1 है, इसकी पावर 1 है, इसलिए order of the reaction is 2। That's why this reaction is SN2 and this reaction is SN1। अब आप जरा दिमाग लगा के सोचिए, SN2 reaction के लिए ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी क्या रहेगा? मतलब सबसे पहले प्राइमरी वाला देगा, प्राइमरी एल्काइल हैलाइड देगा SN2 को, and then secondary alkyl halide देगा SN2 को, और सबसे बाद में देगा टर्शियरी एल्काइल हैलाइड जो कि देगा ही नहीं, ठीक है। और अगर प्राइमरी एल्काइल हैलाइड से भी ये वाला है, जैसे यहाँ पर तीनों हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ये प्राइमरी भी नहीं है, सिंपल एल्काइल हैलाइड है, तो सबसे फास्ट ये देगा। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि SN1 में ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी क्या है और SN2 में ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी क्या है, राइट। ध्यान रखें कि रेसमाइजेशन क्या होता है, रेसमिक मिक्सचर क्या होता है, इन्वर्जन SN2 में होता है। SN2 को ये टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है जहां पर क्वेश्चन आने के चांसेस 100% रहते हैं एग्जाम में, एक SN1 से और SN2 से। चलो कुछ एक बात और बताते हैं हम आप लोगों को यहाँ पर।
इस SN1 reaction के लिए अगर कोई आप सॉल्वेंट यूज कर रहे हैं, ठीक है, यूजुअली रिएक्शन जो होती है ना वो किसी ना किसी सॉल्वेंट में होती है, तो अगर आप कोई सॉल्वेंट में यूज कर रहे हो तो SN1 में जो सॉल्वेंट होना चाहिए, चलो यहाँ लिखते हैं, in SN1 solvent must be non polar. ठीक है, जो सॉल्वेंट होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, नॉन पोलर होना चाहिए। नॉन पोलर मतलब उसके ऊपर कोई चार्ज वगैरह नहीं होना चाहिए। क्यों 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 होना चाहिए सर नॉन पोलर? क्योंकि अगर चार्ज होगा तो वो कार्बोकैटायन से रिएक्शन कर लेगा, क्योंकि यहाँ पर कार्बोकैटायन बना हुआ है, तो कार्बोकैटायन से रिएक्शन कर लेगा तो इसका मतलब ये प्रोडक्ट बनने की जगह पर ये जो जो डी और एल कॉन्फ़िगरेशन के प्रोडक्ट बने हैं उसकी जगह पर कोई और नया प्रोडक्ट मिलेगा, क्योंकि सॉल्वेंट रिएक्शन कर जाएगा कार्बोकैटायन के साथ में। इसलिए in SN1 solvent must be non polar. SN2 में ऐसा कुछ कोई दिक्कत है नहीं है, चाहे पोलर हो चाहे नॉन पोलर हो, क्योंकि यहाँ पर कोई कार्बोकैटायन बन ही नहीं रहा है। अब आप कहोगे सर अगर सेकेंडरी कार्बोकैटायन हो हमारे पास में, मतलब सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड हो लाइक दिस, ठीक है, तो ये SN1 के थ्रू जाएगा या SN2 के थ्रू जाएगा? तो हम कहेंगे कि ये SN2 के थ्रू जाना चाहिए। ठीक है, हालाँकि दोनों के थ्रू जा सकता है, SN1 के अकॉर्डिंग भी जा सकता है, SN2 के अकॉर्डिंग भी जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर ग्रुप थोड़े से बड़े बड़े हैं तो फिर बैक साइड अटैक इतना इजीली पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए SN1 के थ्रू ज़्यादा जाना चाहिए। अगर ये एग्जाम में आ जाए कि सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड है तो वो बताइए SN2 के थ्रू जाएगा या SN1 के थ्रू जाएगा। ध्यान रखें जब carbon के पीछे बड़े बड़े ग्रुप लगे हुए हैं तो बैक साइड अटैक आसानी से पॉसिबल नहीं होगा, फिर ये वाली मैकेनिज्म चलेगी जो SN1 की रहेगी। तो ये हुआ SN1 और SN2। कुछ क्वेश्चन लेते हैं जिससे हम SN1 और SN2 की बात को और एकदम परफेक्टली क्लियर करते हैं। वेल, क्वेश्चन ये है, आपके सामने तीन टर्म लिखे हुए हैं। पहले मैं इस वाले टर्म के लिए बात करता हूँ। Predict the order of reactivity of the following compound in SN1 reaction. आपको चार कंपाउंड दिए गए हैं, चलो कुछ नाम दे लेते हैं इनको हम। ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये फोर्थ है। इनको हमको SN1 reaction के रिएक्टिविटी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो आपको पता होना चाहिए कि SN1 में सबसे पहले टर्शियरी वाला होना एल्काइल हैलाइड होना चाहिए जो सबसे फास्ट रिएक्शन देता है, उसके बाद में secondary alkyl halide and then primary alkyl halide. तो यहाँ पर देखोगे ये वाला जो एल्काइल हैलाइड है, ये वाला जो carbon है ये सेकेंडरी सेकेंडरी है, ये वाला जो carbon है इससे तीन carbon लगे हुए हैं इसलिए ये टर्शियरी है, ये भी टर्शियरी है और ये भी टर्शियरी है। तो ये तो फैक्ट हो गया कि सबसे कम रिएक्टिव यही रहेगा, मतलब फर्स्ट वाले की जो रिएक्टिविटी रहेगी वो सबसे कम रहेगी। अब हमको ये देखना है कि इन सब में सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन रहेगा। तो आप सब लोग जानते हो कि रिएक्टिविटी का जो ऑर्डर होता है हेलोजन में, वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी का ऑर्डर कोई किसका रहता है, आयोडीन सबसे ज़्यादा रिएक्टिव रहता है, एंड then Fluorine, then chlorine, then bromine and then iodine. तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन रहेगा भाई? क्यों? क्योंकि आयोडीन का जो साइज होता है वो बहुत बड़ा होता है। टॉप टू बॉटम चलने पर F C L B R I, top to bottom चलते हैं, साइज बड़ा होता है तो रिएक्टिविटी भी क्या होती जाती है, बढ़ती जाएगी। तो चला सबसे ज़्यादा आसानी से कौन निकलेगा? आयोडीन सबसे आसानी से निकलेगा। तो इसका मतलब फर्स्ट से ज़्यादा रिएक्टिव होना चाहिए सेकंड, सेकंड से ज़्यादा रिएक्टिव होना चाहिए थर्ड, और थर्ड से ज़्यादा रिएक्टिव होना चाहिए फोर्थ। इस क्वेश्चन के लिए भाई ये है, in the following pair of halogen compound, आपको ये और ये दो पेयर गिवन है, which would undergo S N two reaction faster. इन दोनों, इसमें से, इसमें से और इसमें से और इसमें से, ये फर्स्ट पेयर है और ये सेकंड पेयर है, इनमें S N two reaction faster कौन देगा? तो एस एन टू रिएक्शन के लिए आपको पता होना चाहिए एस एन टू रिएक्शन का जो ऑर्डर होता है वो पहले primary and then secondary and then tertiary. तो ये भी carbon प्राइमरी है और ये वाला भी carbon प्राइमरी है, सर दोनों ही प्राइमरी हैं। तो दोनों ही प्राइमरी में तो ये सोचो कि कौन आसानी से छोड़ के जाएगा, आसानी से आयोडीन छोड़ के जाएगा या आसानी से क्लोरीन छोड़ के जाएगा। तो iodine is better leaving group in comparison with chlorine, that's why this will undergo S N two reaction faster than this. इसमें देखिए यहाँ पर ये जो carbon, ये वाला जो एल्काइल हैलाइड है, ये carbon कैसा है, प्राइमरी कार्बोकैटायन carbon है। और यहाँ पर आप देखोगे इस carbon से दो carbon लगे हुए हैं, एक ये और एक ये, ये सेकेंडरी है। तो हम जानते हैं कि प्राइमरी कार्बो जो एल्काइल हैलाइड है वो एस एन टू रिएक्शन को फास्टर देता है। तो इसमें ये वाला कंपाउंड एस एन टू रिएक्शन को फास्टर देगा। तो वो फैक्ट याद रखो कि अगर एस एन वन है तो ऑर्डर ये रहता है tertiary and then secondary and then primary, और एस एन टू है देन ऑर्डर रहता है सबसे पहले प्राइमरी देगा, देन सेकेंडरी देगा एंड देन टर्शियरी देगा। इस फैक्ट पर काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलो एक दो क्वेश्चन और लेते हैं। तो आपको पता है एस एन वन रिएक्शन का जो ऑर्डर होता है, पहले ऑर्डर को बहुत अच्छे से ध्यान रखो। एस एन वन का ऑर्डर होता है tertiary, then secondary and then primary. तो देख लीजिए यहाँ पर एस एन वन ये carbon कैसा है, टर्शियरी carbon है, इसलिए ये S N one reaction faster देगा इसके कंपैरिजन में, क्योंकि ये carbon कैसा है, ये carbon सेकेंडरी है। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ये carbon कैसा है, प्राइमरी है, और ये carbon कैसा है, सेकेंडरी है। तो यहाँ पर ये वाला कंपाउंड फास्टर एस एन वन रिएक्शन को देगा। तो क्वेश्चन को करना आप लोग समझ जाइए, बस ऑर्डर को ध्यान रखिए कि कहाँ पर कौन सा ऑर्डर है। अगर एस एन वन रिएक्शन है देन क्या ऑर्डर फॉलो करना है, एस एन टू रिएक्शन है उसके बाद में क्या फॉलो करना है, एंड देन थोड़ा रिएक्टिविटी का भी टर्म हम लोगों को ध्यान में रखना पड़ेगा। तो ये हो गई बात एस एन वन और एस एन टू रिएक्शन की।